नमस्कर दोस्तों यह मेरा है लेंटाना का पॉट इसमें भर-भर के फूल आते थे लेकिन अभी कुछ दिन से फूल आ रहे हैं और ऐसे ही जड जाते हैं नहीं को फूरा फीला हो जाता था बहुत सारे बंचिसमें आते थे तो आज मैंने इसको निकाला आप देख सकते हैं इस की जड़ें बिल्कुल नीचे तक चली गए और यह देखे यह इसमें पत्ते उत्ते जो दबाये थे वह सब गलके खाद बन गए और कितनी सारी जड़ें आ गए एक्स्ट्रा जड़ें जब बहुत सारी आ जाते हैं तो क्योंकि गंबले में स्पेस कम होता है जड़ों को फै होने के बाद हमारे जो फूल है वो नहीं खिल सकते हैं तो अगर फूल जड़ रहे हैं आही नहीं रहे या फिर छोटे आ रहे हैं साइज छोटा हो रहा है फूल हो फल हो जो भी पर्मानेंट पॉद है उनके तो इसका मतलब है कि आपकी रूट बांड हो गई है तो उसमें लगभग आपको साल में एक बार उसको जो है इसको रिपोर्टिंग इसकी करनी होती है आप देख सकते हैं पूरी मिट्टी में जड़े जड़े दिखाई दे रहे हैं कि कितने बड़े बड़े इसने उच्छे इसके बन गया है तो इतनी सारी जड़े जब होंगी तो इसमें जड़े बनेगी है इनको निकाल के सबको आप चाहें इनको निकाल के अलग कर दें या ऐसे ही खुदाई करके छोड़े इसी में डाल दें क्योंकि पेड़ से एक बार अलग हो गई है तो फिर यह न्यूटिशन नहीं लेंगी और गल के खाद ही बन जाएंगी तो इ इस समय रिपॉर्ट करना बहुत जरूरी है यह पूरा भर जाता था फूलों से लेकिन अब कुछ दिन से यह नहीं फूल रहा है फल फूल राडंग से तो इसमें फूल कम आ रहे थी तो इसमें बहुत सारे वेस्ट चीजे में मिट्टी में मिला देती है जैसे मूफलिक छि जाने से पहले सूखे पत्ते लकडी उगरा भरने का यह फायदा होता है कि एक तो आपकी मिट्टी पोरस रहती है दूसरे आप जो रिपॉर्ट करते हैं तो वो तब तक सारा गल जाता है चार-चे नहीं में और आप उसको मिट्टी में मिक्स कर जीजे तो आपको दूसरा जाने के बिल्किल सब्सक्राइब नहीं रहेगी वही खाद बन जाएगा तो मैंने इसके में मिक्स कर गिया है जिसमेरी पत्ते तो इसमें जो चेज है इसके उपर कंपड़ रखे अब में जबारा से इसको लगा जहीं है तो नडाई गुडाई करनी बहुत जरूरी होती है कि अगर आपको फूल ज्यादा लेने हैं अच्छे से खाद लिकुड फर्टिलाइजर जो भी देना होता है साथ ही कुछ पौध है ऐसे तो उनको बहुत ज़्यादा खेर की जरूरत नहीं होती और यह पौधा अपने आप इस फूल देता रहता है लेकिन अगर रूट बां देखना पड़ेगा नडाई गुडाई करनी पड़ेगी जरूर अगर यह पौधा वो कम फूल दे रहा है और अगर फूल इसके जड़ रहे हैं तो समझे आपके इसके रूट बांद हो चुकी है तो इसको इस तरह से आप तो बारा से निकाल के इसके जो एक्स्ट्र करके फूल आते हैं और इसमें चोटे फूलों का एक बंच जगा जगा होता है तो यह पहले भर जाता था पूरा लेकिन अभी यह कुछ दिनों से कम फूल आ रहे है और अभी जो भी आ रहे थे वो जड़े जा रहे थे अपने अब तो अब मैंने इसको रिपॉर्ट कर दिय इसको पानी दे दूँगी और चार-पांस मिन तक इसको मैं सेमी शेड़ीड या फिर शेड़ीड एरिया में ही रखूंगी वैसे आज कल ठंट है तो धुपा ही नहीं रही है जादा ते तो यह पौधा जो है अब दोबारा से फूल बहुत जादा आने शुरू हो जाएंगे देखें चोट चोट बंचा रहे थे लेकिन इनकी उपर से वह जड़े जा रहे थे तो अब इस पौधे में पूल तरह से फूल फिर से पहले की तरह से भर जाएंगे और अब इसकी जो एक्स्ट्र जड़ें थी जो निउट्रिशन इसका ले रही थी नहीं पूलों तक झाल जाल झाल झाल झाल